हेलो एवरीवन, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम सभी बच्चों को। कैसे हो आप सभी? तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को कुछ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताने वाला हूं जिनका आपको खास ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पे अपन फालतू काम की बातें नहीं करेंगे, ज्यादा लंबी चौड़ी भी बात नहीं करूंगा, एकदम लॉजिकल बात करूंगा, पॉइंट टू पॉइंट बात करूंगा, ठीक है। उसके लिए सबसे पहले तो यार लाइक कर दो वीडियो को, बहुत सारे बच्चे लाइक नहीं करते हैं, शेयर कर देना ताकि ये इन्फॉर्मेशन बाकी बच्चों को भी पता चले। क्या पता कोई और बच्चे के पास अगर आप वीडियो शेयर करते हैं तो उसकी ये गलती अगर वो कर दे बाय मिस्टेक तो वो गलती इस वीडियो को देखने के बाद ना करे, ठीक है। इसलिए शेयर जरूर कर देना सभी जगह, जितने भी आपके पास ग्रुप्स वगैरह हैं सभी जगह शेयर कर देना मेरे भाई, ठीक है। तो देखिएगा दो पॉइंट के ऊपर बात करूंगा मैं। सबसे पहला तो अगर आपका एडमिट कार्ड पे जो फोटो है, आपकी जो फोटो लगी होती है, अगर वो फोटो क्लियर नहीं है तो आपको क्या करना है, पहला पॉइंट तो ये। दूसरा पॉइंट मेजर पॉइंट है, एक बहुत बड़ी मिस्टेक स्टूडेंट करते हैं, वो मिस्टेक आपको नहीं करनी है। वो मिस्टेक क्या है वो इस वीडियो के अंदर मैं जरूर बताऊंगा। तो पहले हम बात कर लेते हैं एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग, ठीक है। तो देखिए एडमिट कार्ड पे सबसे पहले तो एडमिट कार्ड पे अगर आपका फोटो क्लियर नहीं है, ठीक है, तो पहले तो एक काम करना, एडमिट कार्ड आप सभी के पास है, उसके पीछे पांच छह इतना बड़ा पेज का इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है, कंप्लीट इंस्ट्रक्शन पढ़ना वन बाय वन करके पूरा पॉइंट, हिंदी मीडियम वाले भी और इंग्लिश मीडियम वाले भी। आलस मत करना, पांच मिनट निकाल लो उसके लिए भी, उस पर सब कुछ लिखा हुआ है, उस पर जो जो लिखा हुआ है वही चीज मांगेगा, इसके अलावा और आपको कुछ भी नहीं लेके जाना है, ठीक है। अगर एडमिट कार्ड पे आपका फोटो क्लियर नहीं है, ठीक है, तो आपको दो पासपोर्ट साइज फोटो अपने साथ में लेके जानी है, दो पासपोर्ट साइज फोटो अपने साथ में लेके जानी है। दो फोटो जरूर चाहिए, एक पेपर फर्स्ट के लिए और एक पेपर सेकंड के लिए, ठीक है। दो फोटो आपके पास होनी कंपलसरी है, ओके। तो ये तो है जिनका एडमिट कार्ड पे फोटो क्लियर नहीं है तो वो फोटो लेके जा लेके जाएंगे हंड्रेड एंड वन परसेंट। लेकिन मैं आपको बोलूंगा कि सभी बच्चे लेके जाना, फोटो में कोई वजन थोड़ी ना होता है भाई, दो गाल लेना जेब में क्या फर्क पड़ता है। दो जो होना कंपलसरी है, ऐसा नहीं है कि दो आपके पास नहीं, एक हो जाएगा तो काम चलेगा क्या, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दो होनी चाहिए अगर आपके पास फोटो अदा उस पर एडमिट कार्ड पे आपकी फोटो क्लियर नहीं आ रही। इसके साथ साथ प्लस में आपका आईडी प्रूफ, आईडी प्रूफ वो भी ओरिजिनल, ठीक है, आपको वहां पे ओरिजिनल आईडी प्रूफ चाहिए रहेगा। जो भी आपने जब फॉर्म फिल किया था उसके अंदर फॉर्म फिल करते टाइम जो भी आपने आईडी नंबर दिया था, जब लगभग अभी तो आधार कार्ड ही देते हैं सभी के सभी, तो इसलिए सभी के सभी आधार कार्ड जरूर लेके जाना, वो भी ओरिजिनल आधार कार्ड लेके जाना है। बहुत सारे बच्चे फोटोकॉपी लेके चले जाते हैं, मैं बोल रहा हूं ओरिजिनल आधार कार्ड लेके जाना है, इसलिए आपकी, क्योंकि वहां पे document verification, document verification in the sense मतलब कि जो बंदा एग्जाम देने के लिए आया वह वो बंदा और एडमिट कार्ड पे जो बंदा है दोनों सेम होने चाहिए, उसके लिए वो जो है थोड़ा सा वेरीफाई करते हैं। तो इसलिए आपको ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेके जाना है, तो आप आधार कार्ड भी अपना साथ में लेके जा सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा पहचान पत्र तो अभी आपका होगा नहीं, क्योंकि वो तो अठारह साल के बाद बनता है।
तो इसलिए आपके पास यही ओरिजिनल आईडी प्रूफ रहेगा, आधार कार्ड, ठीक है, जिसको आपको लेके जाना है। प्लस में कई बच्चे ये कमेंट कर रहे थे कि सर क्या टेंथ की प्लस टू की डीएमसी वगैरह कुछ लेकर जानी है, मतलब जो मार्कशीट वगैरह लेकर जानी है, तो बिल्कुल भी नहीं लेके जानी, उसका वहां पे कोई काम नहीं है, तो उसको घर पे रखो, फ्रेम में लगा के रखो, एसएसबी में उसकी जरूरत पड़ेगी, ठीक है, तो उसका कोई काम नहीं है मेरे भाई। दूसरा भाई मेजर मिस्टेक जो बच्चे बहुत मिस्टेक करते हैं उसके बारे में भी मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है बच्चे, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है आपकी, वो आपकी रहती है ओ एम आर सीट। ये ही तो है सब कुछ। इसमें मिस्टेक मतलब ओ एम आर सीट में मिस्टेक मतलब रिजेक्शन, कैंसल, पेपर कैंसल, आपका पेपर कैंसल। अगर आपने ओ एम आर सीट में मिस्टेक कर दी मतलब आपका पेपर ही रिजेक्ट हो जाता है, वो चेक ही नहीं होगा। यहाँ पे मिस्टेक होती है बच्चे, बहुत सारे बच्चे मिस्टेक करते हैं, नेम भरने में मिस्टेक कर देते हैं, रोल नंबर भरने में मिस्टेक कर देते हैं। तीसरा जो आपका टेक्स्ट बुक, जो आपको बुकलेट मिलती है उस बुकलेट का नंबर भी उसके अंदर फिलअप करना होता है, लिखना होता है। तो नेम की जगह अपना सही नेम लिखें, मिस्टेक मत कर दें। बच्चा बोल रहा था कि सर मैंने राम की जगह पिछली बार दो रा, आ, दो ए लगा दिए गलती से, हैं राम लिख दिया। भाई गलती नहीं करनी। अगर आपने एक स्पेलिंग मिस्टेक भी कर दी कि सर जी श्याम लिखना था, मैंने ई लिख दिया गलती से, है श्याम बन गया, तो वो भी मिस्टेक नहीं करनी। फ्लूइड यूज नहीं करना है बिल्कुल। गलती हो गई तो उस पर ऐसा नहीं है कि कांटा मार के आपने ऐसे ऐसे करके फ्लूइड यूज कर ली, फ्लूइड मतलब रिजेक्ट, ठीक है। आपसे कर अगर कोई गलती हुई है कोई बात नहीं, आप उसको वैसे करके छोड़ आओ, गलती हो गई जी की हो गई, उसमें आप कुछ भी नहीं कर सकते। ऐसा भी नहीं है कि दूसरी सीट दे दो, ऐसा नहीं है। फ्लूइड तो यूज बिल्कुल भी नहीं करनी है भाई, ठीक है ना। तो फिर भी ध्यान रखना इस बात का कि नाम को बड़े ध्यान से भरना है, उसमें कोई भी गलती नहीं करनी है। खास करके रोल नंबर को भी बड़े ध्यान से भरना है। बहुत सारे बच्चे रोल नंबर की जगह रजिस्ट्रेशन नंबर लिख देते हैं। भाई ADMIT CARD पे रोल नंबर कॉलम दिया हुआ है, उस पर रोल नंबर जो है वही रोल नंबर वहां पे यूज करना है, रजिस्ट्रेशन नंबर मत लिख देना मेरे भाई। इसलिए रोल नंबर वाले पे roll number, text booklet number पे आपको टेक्स्ट बुकलेट नंबर ही देनी है। ध्यान से, कहीं रोल नंबर की जगह टेक्स्ट बुकलेट नंबर लिख दो और बुकलेट की जगह रोल नंबर लिख दो, वो भी ध्यान रखना है। ये कॉमन मिस्टेक है जो करते हैं बच्चे, मैं बोल रहा हूं करते हैं मतलब करते हैं, आपको मिल जाएंगे ऐसे तत्व भी जो ऐसे इस मिस्टेक करते हैं और बाद में कमेंट के नीचे लिखते हैं कि सर ये मेरे से हो गया, अब मैं क्या करूं। अब तू अगले पेपर की तैयारी कर और अगले पेपर में इस बात का ध्यान रखना, यही होता है, ठीक है।
तो ये दो तीन पॉइंट आपको खास ध्यान रखने हैं। दूसरा आंसर, जब आप आंसर भरते हैं तो उस पे, उसमें भी आपको एक चीज ध्यान रखनी है बच्चे, क्या कि जितने नंबर क्वेश्चन आप कर रहे हो, जो भी क्वेश्चन नंबर आप कर रहे हो, ध्यान से देखना कि एक नंबर क्वेश्चन कर रहे हो तो एक नंबर क्वेश्चन का ही आपको आंसर देना है। एक के बाद अगर आप फाइव नंबर क्वेश्चन कर रहे हो, क्योंकि ओएमआर पे सीक्वेंस वाइज होता है, तो आपको फाइव वाले के सामने ही अपना जो है वो गोला काला करना है, जो भी आपका आंसर है, सी है तो सी, डी है तो डी। आपको दो गोले काले नहीं करने, आपको सिंपल ऐसे टिक मार्क भी नहीं करना, आपने आधा ऐसे ऐसे करके छोड़ दिया वो भी नहीं चलेगा, आपने दो कर दिए तो वो भी गलत है, टिक लगा के छोड़ दिया वो भी गलत है, ठीक है। आपको पूरा एकदम प्रॉपर उस सर्कल को एकदम बढ़िया तरीके से एकदम सजा के, ठीक है, जितना आप ग्रीट अपने दोस्त के लिए ग्रीटिंग कार्ड जितना सजाते हो ना, ऐसे बढ़िया सजा के एकदम पूरा, थोड़ा सा भी नहीं बचना चाहिए, एकदम बढ़िया लाजवाब तरीके से उसको काला करके आ जाना है, ठीक है, ये चीज। दूसरा मेरे भाई, मैं पहले ही बोलता हूं कि जरूरी नहीं है कि आपको सीक्वेंस वाइज ही क्वेश्चन पेपर अटेंड करना है, मतलब पहले यार इजी इजी कर लो। पहला क्वेश्चन आपको आपने पढ़ा, आपको आता है, ठीक है, एकदम इजी सा है, कर डाला। दूसरा आपको लगता है कि थोड़ा टाइम लगेगा, उस पर सर्कल लगा दो, मैं ये पहली चीज भी पहले भी बता चुका हूँ। तीसरा ऐसा है कि जो आपने चैप्टर ही नहीं पढ़ा तो भाई उसको क्वेश्चन को पढ़ के ही क्या फायदा, डिलीट मार, काटा ही मार दे, तूने वो चैप्टर पढ़ा ही नहीं तो फिर वो उसको क्वेश्चन को ही पढ़ के क्या करेगा, तूने तो वो किया ही नहीं है, ठीक है, इसलिए उसको डिलीट मार, काटा मार, ठीक है। और दूसरी आपको ये देख लेना है, जब आपसे पूरा क्वेश्चन पेपर, मतलब जब आप पूरा कर लो, आपने जो जो आपको आते थे वो कर लो, आपने देखा कि मेरे 60 प्लस क्वेश्चन हो गए, ठीक है, 50 प्लस क्वेश्चन हो गए, आपका जीएटी पोर्शन बहुत बढ़िया है, एकदम स्ट्रॉन्ग है फुल, तो 50 प्लस क्वेश्चन हो गए, 60 प्लस क्वेश्चन हो गए, तो आप उतने ही करो, ओवर अटेम्प्ट मत करना, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मैं 5-7 और कर लेता हूँ, 5-7 में 2-3 गलत हो जाएंगे तो क्या पता 4-5 सही हो जाए, ऐसा नहीं करना है। आपको सेफ सिक्योर करना है। सेफ सिक्योर मतलब 60 प्लस क्वेश्चन आपके करेक्ट हो रहे हैं, आपने देखा कि 60 क्वेश्चन मैंने 70 क्वेश्चन अटेम्प्ट किए हैं, जिसमें से मुझे 100% ये है कि 60 प्लस क्वेश्चन मेरे करेक्ट हैं, तो भाई वहीं छोड़ के आ जाओ, ज्यादा नहीं करने, ठीक है। ज्यादा शाना नहीं बनना है, समझ गए मैं कैसे कह रहा हूँ। ज्यादा शाना जो बनता है वो शाना ही बन के रह जाता है, इसलिए ज्यादा शाना नहीं बनना है अपने को, जितना अपने से करेक्ट, जितना करेक्ट हो रहे हैं उस पर ज्यादा फोकस रखना है, ठीक है। 50 60 70 क्वेश्चन करेक्ट हो रहे हैं तो आप सेफ सिक्योर के स्कोर के अंदर हो, मैं कह सकता हूं आप बिल्कुल सेफ हो एकदम, टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। तो ये पॉइंट थे। एक पॉइंट मैंने जो बच्चे कमेंट कर रहे थे कि सर अटेस्टेड करवा के लेके जाना है क्या ADMIT CARD, अटेस्टेड वगैरह कुछ भी नहीं लेके जाना भाई, सिंपल आप जो कलर फोटो वगैरह रंगीन ब्लैक एंड व्हाइट कुछ भी नहीं है, आप जाओ दुकान पे ADMIT CARD निकाल लो, जैसा वो निकाल के देता है वैसा का वैसा लेके जाना है, कुछ भी नहीं करवाना है उसमें, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं करवाना है, मतलब जैसा जैसा है वैसा का वैसा ले जाओ। तीन पेज का ADMIT CARD तीनों का ले जाओ, कौन सा वो तेरा ADMIT CARD वहां पे जो नेसेसरी है वो रख लेंगे, जो अननेसेसरी है वो वापस दे देंगे, ले जाओ। दिमाग में रख, रख मत रखो। जरूरी थोड़ी ना है कि आप एक ही फोटो कॉपी कराओगे, दो तीन निकलवा लो उसकी, एक वो तीनों पेज वाला ले जाना, एक सिंगल जो मेन है आपका पेज वो ले जाना, जो वो रखना रखना चाहेगा वो रख लेना, बाकी अपने जेब में डाल लेना, वापस ले आना, तो उसमें क्या चीज है, ठीक है। तो ये कोई बड़ी चीज नहीं है। कई बच्चे बोल रहे थे कि सर ड्रेस, मेरे भाई ड्रेस का कोई कुछ नहीं है, आप जो मर्जी पहन के जाओ, पहन के चले जाओ, ठीक है। जैसे गोवा में जाते हो वैसे पहन के चले जाओ, जैसे आप मनाली में जाते हो वैसे पहन के चले जाओ, ठीक है। बर्फ के अंदर जाते हो वैसे पहन के चले जाओ, कैसे मर्जी पहन के चले जाओ यार, ठीक है ना। तो वो कोई चीज़ नहीं है। मोबाइल फ़ोन अलाउड नहीं है, डिजिटल कुछ भी अलाउड नहीं है, स्मार्ट वॉच आपको अलाउड नहीं है, वो ब्लूटूथ वगैरह वो सब चीज़ें अलाउड नहीं है, ठीक है। कई बार मेरे जैसों को जेब के अंदर हेडफोन रखने की आदत होती है और वो वहाँ कमरे में भी वो ही चला जाता है। मेरे साथ एक बार ऐसा हुआ था, <laughs> वो भी जब मैं एक एग्ज़ाम देने के लिए गया था तो मेरे जेब के अंदर ही वो रह गए थे ईयरफोन, वापस आया मैं छोड़ने, तो वो गलती नहीं करनी है, वो ईयरफोन निकाल के बाहर छोड़ देना, ठीक है, ओके। तो वो चीज़ भी ध्यान रखना, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये मेजर पॉइंट थे जिनके बारे में मैं आपको बताना चाह रहा था, ये इंपॉर्टेंट बातें थी जिनको आपको खास ध्यान रखना है और मिस्टेक बिल्कुल भी नहीं करनी है मेरे बच्चे, ठीक है, बहुत ही बारीकी से साथ। और दूसरा, प्रेशर में आने की कोई जरूरत नहीं है, किसी भी टाइप का प्रेशर लेने की भी कोई जरूरत नहीं है, डीमोटिवेट होने की भी कोई जरूरत नहीं है। एकदम बिंदास होके फुल तगड़ा खाना खा के पेट भर के बिंदास तरीके से जाओ और एग्जाम देकर आओ, ठीक है। कोई प्रेशर नहीं लेना कि पता नहीं क्या होगा ये वो, कुछ भी नहीं होगा भाई, कुछ भी नहीं होगा। खुद पे विश्वास रखो, एग्जाम ही तो है, एग्जाम की तरह एग्जाम दे के आना है, बिंदास होके दे के आओ। ऐसा तो है नहीं एक दिन पहले जो पढ़ा है वो भूल जाओगे, प्रेशर में आओगे तो दिक्कत होगी, बिना प्रेशर रहो भाई, वही है। प्रेशर कुकर, कुकर की तरह ज्यादा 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 प्रेशर हो जाए तो वो फट जाता है ना ऐसे, तो वैसे नहीं होना, फटना नहीं है, सीटियां नहीं मारनी है, बढ़िया एकदम बिंदास होके लाजवाब तरीके से पेपर दे के आओ और अच्छा ही जाएगा, ठीक है। जितने भी टीचर्स ने आप लोगों पर मेहनत की है, जिस भी टीचर से आप पढ़े हो, सभी ने दिल से पूरा एफर्ट्स डाला है और आप लोगों ने भी पूरी एफर्ट्स डाले, आपने पूरी मेहनत की और हंड्रेड परसेंट आपको पॉजिटिव रिजल्ट मिलेगा, ठीक है, ओके। और ऑल the best मैं बोलना चाहूंगा सभी बच्चों को, एकदम जोश हाई रखना। एक बार कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दो हाउस the जोश, एक बार नीचे जय हिंद कमेंट कर दो नीचे, और तगड़े तरीके से वीडियो को शेयर कर देना ताकि बाकी बच्चों की भी मदद हो जाए। क्लियर? I hope कि इस वीडियो से काफी इंफॉर्मेशन आपको मिली होगी। Thank you so much.